नमस्कार दोस्तों, मेरे इस नए चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको 10th class के मैथ का पहला चैप्टर पढ़ाऊंगा। पहला चैप्टर वास्तविक संख्या यानी इंग्लिश में Real number है। पढ़ा पढ़ाने से पहले कुछ Basic number के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, पहला है प्राकृतिक संख्या, Natural number। टर्मिनोलॉजी इस प्रकार रहेगी कि Hindi और इंग्लिश दोनों माध्यम के छात्रों को पूरी तरह समझ में आ जाए। पहला प्राकृतिक संख्या एक दो तीन चार हम लोग पढ़ते आए हैं शुरू से, ये सभी क्या हैं, प्राकृतिक संख्याएं। दूसरा है पूर्ण संख्या, Whole number। प्राकृतिक संख्या में जैसा कि एक दो तीन चार पाँच है इससे आगे, लेकिन जीरो यहाँ पे ऐड करने पर ये Whole number में बदल जाता है, इसको पूर्ण संख्या कहा जाता है। तीसरा है सम संख्या। ये सब बेसिक इसलिए बताया जा रहा है ताकि ये क्वेश्चन में जो पहला चैप्टर है Real number, उसमें ये इसका अध्याय आता है, बीच में इस टॉपिक पर आता है, इसलिए इसको बेसिक का बताया जा रहा है। तीसरा है सम संख्या, Even number। दो चार छः आठ दस ये सब Even number है, सम संख्या। चौथा है विषम संख्या, Odd number। एक तीन पाँच सात ये सब Odd number है। पांचवा है वास्तविक संख्या, Real number। इसी आधार पर पूरा चैप्टर हमारा है। इसमें दो है Real number में, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। परिमेय संख्या जो p अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखा जा सके उसको परिमेय संख्या कहलाती है। ये उदाहरण में देखिए, जैसे p हम मानेंगे दो और q को मानेंगे तीन, और दो बटा तीन या टू अपॉन थ्री ये है परिमेय संख्या। P अपॉन क्यू के फॉर्म में जो लिखी जाएगी वो परिमेय संख्या कहलाएगी। उदाहरण के लिए परिमेय संख्या इस तरह भी समझ सकते हैं, जो वह संख्या जो दशमलव के बाद या पॉइंट के बाद रिपीट ना हो, बार बार रिपीट ना हो। अभी उदाहरण दोनों में जब कंपैरिजन करेंगे तब ये क्लियर हो जाएगा। दूसरा है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या वो है जो p अपॉन क्यू के फॉर्म में नहीं लिखी जा सकती है। ये कुछ उदाहरण हैं अपरिमेय संख्या के। अब इसमें उदाहरण समझिए, दशमलव के बाद जैसे पॉइंट सिक्स के बाद सिक्स सेवन आया, उसके बाद ये रिपीट हो रही है, इसलिए ये क्या है, अपरिमेय संख्या। यानी कि परिमेय संख्या वो होगी कि जो दशमलव के बाद रिपीट ना हो। और पर अपरिमेय संख्या वो होगी जो दशमलव के बाद बार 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 या रिपीट हो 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 सके, वो अपरिमेय संख्या। अब इसमें भी परिमेय संख्या में भी तीन डिवाइड हो गया है, तीन भागों में बांट, दो भागों में बांटा गया है। पहला पूर्ण, पूर्णांक या इंटीजर और दूसरा भिन्न। इंटीजर में उदाहरण के लिए देख लीजिए और भिन्न संख्या में ये उदाहरण है तीन बटा पाँच, एक बटा चार। और इंटीजर भी तीन भागों में और डिवाइड है, जैसे कि धन संख्या और शून्य और ऋण पूर्णांक संख्याएँ। और छठवां है अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या यानी Prime number. एक से बड़ी वे सभी संख्याएँ जो स्वयं स्वयं को एक को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य ना हो, जैसे दो, तीन, पाँच, सात। यानी कि जो संख्या या तो खुद से भाग होगी या तो एक से भाग होगी, वही Prime number होंगे। दो और तीन, पाँच, सात, ग्यारह, ये सब क्या है? Prime number हैं। तो इसमें चार इसलिए नहीं जोड़ा गया है क्योंकि ये दो जो चार है वो दो से भाग हो जा रहा है, इसीलिए चार जो है हमारी अभाज्य संख्या नहीं है। अब जो ये Euclid विभाजन परिमेय का ये चैप्टर वन का प्रमुख टॉपिक है। इससे पहले कुछ बेसिक जानते हैं, जैसे कि डिवाइड का रूल रहता है, भाग भाग का रूल रहता है, भाज्य इक्वल टू भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। इसको इंग्लिश में डिवाइडेंड, डिवाइजर, क्वोशेंट, रिमाइंडर। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, divisor, dividend, divisor, quotient, remainder. अब इसमें ए जो है हमारा भाज्य है, बी भाजक है, क्यू है भागफल और आर जो है रिमाइंडर है। इसमें वही दर्शाया गया है, ए भाज्य है, बी भाजक है, क्यू भागफल है और आर जो है शेषफल है। अब उदाहरण से समझते हैं इसको। इसमें जो भाजक है वो चार है, भाज्य जो है सत्रह है और भागफल चार है, शेषफल एक है। इसको टर्मिनोलॉजी के संबंध में देखिए, भाज्य जो है एक है, भाजक बी है और भागफल क्यू है और शेषफल आर है।
अब इसमें ये दर्शाया गया है कि जो आपका रिमाइंडर रहेगा या तो जीरो के बराबर रहेगा या तो जीरो से ज़्यादा रहेगा, रिमाइंडर की बात हो रही है। अब जो इसमें आगे दर्शाया गया है कि जो बी है यानी कि भाजक, भाजक हमारा या तो रिमाइंडर से कम रहेगा, हमेशा कम ही रहेगा। न्यूक्लियड परिमेयिका का एक उदाहरण समझते हैं, 135 और 225। 135, अब इनमें दो, इन दोनों में से, इन दोनों में से देखेंगे कि जो बड़ा हो उसको हम भाज्य मानेंगे और जो छोटा हो उसको भाजक मानेंगे। अब इस तरह हल करने पर इसमें ध्यान दीजिएगा, जो हमारा भाज भाजक रहेगा, जो यहाँ पे रिमाइंडर बच जाएगा उसको हम लोग फिर भाजक मान लेंगे और जो हमारा भाजक रहेगा उसको हम लोग भाज्य मान लेंगे। अब इसमें जो जहाँ हम करेंगे लास्ट तक, जहाँ तक ये कट संख्या समाप्त मतलब रिमाइंडर जीरो ना आ जाए, जहाँ पर रिमाइंडर जीरो आ जाएगा वही लास्ट स्टेप जो रहेगा वो हमारा एचसीएफ कहलाएगा। Euclid परिमेय का एचसीएफ निकालने के लिए मुख्यतः उपयोग की जाती है। जैसे ये तो छोटा था, इस ये तो भाग एचसीएफ जो पढ़ाया जाता है उससे भी निकल जाएगा, लेकिन लेकिन जो Euclid परिमेय का उदाहरण बड़ी बड़ी संख्या के लिए मुख्यतः प्रयोग में लाया जाता है। एक उदाहरण और से समझिए, जैसे बारह पाँच सौ छिहत्तर और चार हज़ार बावन, N C E R T का क्वेश्चन है। अब इसमें से बारह पाँच सौ छिहत्तर बड़ा है, चार हज़ार बावन छोटा है, इसलिए हम लोग बारह पाँच सौ छिहत्तर को भाज्य मानेंगे और चार हज़ार बावन को भाजक मानेंगे। अब ये तीन पर जाएगा, इसको हम लोग कर रहे हैं। चार तीन छः बारह अब देखिए ये रिमाइंडर बच गया है, इसको हम लोग क्या मान लेंगे, भाजक। और जो ये है इसका पहले का भाजक था, इसको हम लोग भाज्य मान लेंगे। अब ये नौ पे जाएगा, नौ दूनी अठारह, नौ चौके छत्तीस, सैंतीस, नौ पे गया, सैंतीस, अस्सी, दो का दो, पंद्रह में से आठ सात, दो आ गया। अब इसमें फिर से जो रिमाइंडर बचा है इसको हम लोग भाजक मान लेंगे, जो यहाँ का भाजक था उसको भाज्य मान लेंगे। एक पे जाएगा, चार तीन में से दो गया एक। इसमें स्टेप वही रिपीट हो रहा है, जो रिमाइंडर आ रहा है उसको भाजक मान ले रहे हैं, जो पहले का है उसको भाज्य मान ले रहे हैं, यानी कि दो सौ बहत्तर। फिर ये एक पर जाएगा। ये एक बार यहाँ पे फिर से किया जा रहा है, एक सौ अड़तालीस, पाँच पे जाएगा, चौबीस पंचे एक सौ बीस, छः पे चला गया। अब ये लास्ट में जो है ये रिमाइंडर जीरो आ गया। लास्ट स्टेप हमारा ये था, इसलिए ये हमारा एच सी एफ कितना आएगा, चार आएगा। देखने के लिए सभी का धन्यवाद।